नमस्कार दोस्तों, आपने देखा होगा कि इस तरह के sleeve design आजकल काफ़ी ज़्यादा ट्रेंड में है। इन्हें cowl sleeves बोला जाता है। आज हम इसको आपको सिखाने वाले हैं बिना पेपर कटिंग के और सबसे सरल तरीके से। अगर आप बिगनर हैं तो भी इस डिज़ाइन को बहुत ही सरलता से बना सकते हैं। इसको बनाने के लिए हमने यहाँ पर ये फैब्रिक लिया है। फैब्रिक की लंबाई और चौड़ाई है थर्टी बाई थर्टी इंचज़ और यहाँ पर जो इसका मटेरियल है वो हमने काफ़ी सॉफ्ट सिल्की मटेरियल लिया है। इस तरह के मटेरियल में आपका जो काउल है उसमें जो लेयर्स है वो काफ़ी अच्छी बनती हैं। कटिंग करने के लिए दोस्तों सबसे पहले आपको इसको डायगनली फोल्ड कर लेना है। इस तरह से कॉर्नर्स को उठा दीजिए और इसको फोल्ड कर लीजिए। दोनों ही तरफ से कॉर्नर्स को अच्छे से मिला लेंगे। दोस्तों इतना सिंपल मेथड आपने आज तक कहीं नहीं देखा होगा, तो प्लीज़ लास्ट तक ज़रूर देखिए वीडियो को। सबसे पहले मार्किंग करेंगे अपनी स्लीव्स की मोहरी के लिए और यहाँ पर हमें फाइव इंच रेडी करनी है, तो एक इंच एक्स्ट्रा हम इसको ले लेते हैं। सिक्स इंच पर मैं यहाँ पर मार्किंग कर रही हूँ और यहाँ पर आपको स्केल की मदद से एक स्ट्रेट लाइन ड्रॉ कर लेनी है। अब जो नेक्स्ट हमारी मेजरमेंट है वो स्लीव्स की लेंथ के लिए हमें मार्किंग करनी है। तो यहाँ से शुरुआत करेंगे और यहाँ पर हम मार्किंग करेंगे ट्वेल्व इंच पर। बारह इंच पर यहाँ पर आपको मार्किंग कर देनी है। और जैसे मोहरी में हमने स्ट्रेट लाइन लगाई थी स्केल की मदद से, यहाँ पर भी आपको बिल्कुल सीधी लाइन लगा देनी है। अब जो ऊपर हमारा काउल बनेगा उसके लिए मार्किंग करेंगे। तो काउल के लिए हम यहाँ पर रखेंगे सेवनटीन इंच, जिसमें हमारी टोटल जो सभी प्लेट्स है वो बनने वाली हैं। तो यहाँ पर इसके लिए भी मार्किंग कर लीजिए। अब यहाँ पर आपको तीन इंच पर मार्किंग करनी है। ये हमारी आर्म होल की शेप के लिए है, जो कि हम सभी नॉर्मल स्लीव्स में डालते हैं। और यहाँ पर जो आर्म होल हमने रखा है दोस्तों वो रखा है नाइन इंच, क्योंकि सिक्स पॉइंट फाइव इंच लिया था कुर्ती में, तो हमने इसको ढाई इंच एक्स्ट्रा ले लिया है। इसको यहाँ पर मिला दीजिए जैसे कि नॉर्मल स्लीव्स में मिलाते हैं। और जो साइड में हमारे फिटिंग वाला पोर्शन है उसको भी इस तरह से स्ट्रेट लाइन ड्रॉ कर दीजिए। देखिए बिल्कुल हमारा जो नॉर्मल स्लीव होती है वैसा ही है ये, बस जो काउल है ऊपर उसको अलग से बढ़ा दिया गया है। यहाँ पर दो इंच पर मार्किंग कीजिए। यहाँ से अंदर की तरफ लेते हुए मार्किंग करनी है और ऊपर इसको मिला देना। देखिए कितना सिंपल है इसको बनाना। पेपर कटिंग में लिए हमें कम से कम एक से डेढ़ घंटा लग जाता है छोटे छोटे पोर्शन कट करके उनको फैब्रिक के ऊपर सेट करने में, लेकिन इस तरह से बिल्कुल सिंपल मेथड से आप इसको बना सकते हैं। अब सबसे इम्पोर्टेंट पार्ट आता है, वो आता है यहाँ पर प्लेट्स के लिए मार्किंग करना। सबसे पहले ऊपर से दो इंच छोड़ दीजिए, फिर एक इंच, फिर यहाँ से दो इंच छोड़ दीजिए, एक इंच एक्स्ट्रा ले लीजिए, फिर दो इंच छोड़ दीजिए, एक एक इंच और ले लीजिए। इस तरह से दो इंच छोड़ते जाएंगे और एक एक इंच के डिफरेंस पर मार्किंग करते जाएंगे। टोटल हमारे यहाँ पर छः मार्किंग्स हो गई है, तो हमारे छः लेयर्स यहाँ पर बन करके तैयार होंगी। अब इस पूरे को आपको कट कर लेना है।
दोस्तों, हम आपके लिए हाल ही में जो चले होते हैं डिज़ाइन, उन सबकी वीडियोस लेकर आते हैं। चैनल पर नए हैं तो आप चैनल को subscribe ज़रूर कर लीजिएगा ताकि इस तरह के और डिज़ाइन आप सीख सकें। देखिए, इसको हमने कट करके अलग कर लिया है। अब यहाँ पर आपको जो भी हमने मार्किंग की थी, इन पर छोटे छोटे कट लगा लेने हैं सीज़र की मदद से, ताकि हमारी जो दूसरी वाली साइड है वहाँ पर भी ये सभी मार्किंग्स जा सकें और हमें इसको बनाने में आसानी हो। अब इसको ओपन कर लीजिए। ओपन करने के बाद आप देखेंगे कि सभी मार्किंग्स हमारी दूसरी वाली साइड भी आ गई हैं। अब आपको पिंस की मदद से अपनी प्लेट्स को सेट करना है। देखिए ध्यान से, यहाँ से जो थर्ड वाले नंबर की मार्किंग है उसको उठा करके फर्स्ट वाले के पास लाना है और इस तरह से पिन की मदद से सिक्योर कर दीजिए। अब जो नेक्स्ट वाला है उसमें से नीचे वाले को उठाना है और यहाँ पर ले आइए। जो भी ये दो मार्किंग है इसमें से नीचे वाले को आपको उठाना है और ऊपर की तरफ सेट कर देना है। जैसे कि आप देख सकते हैं इस वाले में भी जो नीचे वाले हैं इसको उठाएंगे और यहाँ पर सेट कर देंगे। देखिए बहुत सिंपल मेथड है ये। इस तरह से आपको बिल्कुल भी ज़्यादा एफर्ट लगाने की ज़रूरत नहीं है और जो आपका डिज़ाइन बनेगा वो परफेक्ट बनेगा, कोई आपकी कमी नहीं होगी। देखिए एक साइड के हमने सभी प्लेट्स को सेट कर दिया है। अब बिल्कुल सेम तरीके से दूसरी वाली साइड को भी आपको तैयार करना है। तो यहाँ पर भी ऊपर से जो तीसरे वाला कट है उसको पहले वाले कट के ऊपर लेकर आएंगे और यहाँ पर अच्छे से पिन की मदद से सेट कर देंगे। दोस्तों पूरी कोशिश करते हैं आपको अच्छे से अच्छे समझाने की, लेकिन फिर भी आपको कोई डाउट है तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर पूछें, हम आपके सभी सवालों का जवाब ज़रूर देंगे। इस तरह से दोस्तों आप देख सकते हैं जो सभी हैं हमको इनको सेट कर लेना है। पाँच से छः हमारे यहाँ पर इस तरह की लेयर बनेंगी। तो इस तरह से ये हमारी सेट हो गई। आप देख सकते हैं कितना खूबसूरत ये लग रहा है बनने के बाद, बिल्कुल पार्टी वियर लुक आपका इसमें आएगा। अब आपको जो आर्म होल है उसकी मेज़रमेंट कर लेनी है। तो यहाँ पर देखिए हमारा जो आर्म होल निकल कर आ रहा है वो है यहाँ हमारे नाइन इंच। हमने शुरुआत में नाइन इंच ही लिया था, इसका मतलब हमने जो अपनी कटिंग की है और ये मार्किंग वो बिल्कुल परफेक्ट है। आप चाहते हैं यहाँ पर छोटे छोटे इस तरह से प्लेट्स और बना सकते हैं, जिससे ऊपर वाले पोर्शन में भी थोड़ा सा ये पंफी बन जाएगा। अब दोस्तों जो हमारा नीचे वाला पोर्शन है इस पर हम एक पट्टी लगाने वाले हैं और उस पट्टी की मेजरमेंट्स आप देख सकते हैं। ये पट्टी हमने ली है, अच्छे से प्रेस करके सेट किया हुआ है इसको, और इसको इस तरह से ओपन कर लीजिए क्योंकि ये फोल्ड की हुई थी। और इसकी चौड़ाई हमने रखी है फाइव इंच, जो कि फोर इंच रेडी हो जाएगी, यानी कि डबल में करें तो दो इंच हमारा ये रेडी हो जाएगी। इस पट्टी को आपको अटैच करना है। चलिए अब इसकी stitching करते हैं। सबसे पहले ये प्लेट्स को आपको यहाँ से सील लेना है ताकि ये फिक्स हो जाएं। फिर इस पट्टी को यहाँ पर रख करके आधा इंच का मार्जिन छोड़ते हुए सिलाई डाल देनी है।
यहाँ पर हम इनको सील लेते हैं अच्छे से। अगर आपका जो पिन है वो आपकी सिलाई के नीचे आ रही हैं तो इनको साथ साथ रिमूव करते जाइए, लेकिन एक ही बार में सभी को रिमूव नहीं करना। यहाँ पर छोटे छोटे प्लेट चाहे तो आप डाल सकते हैं, अगर आप नहीं डालना चाहें तो इनको आप स्किप भी कर सकते हैं। अब जो दूसरी वाली साइड है, इस साइड भी हम इसी तरह से बना लेंगे। यहाँ पर जो मेरी पिन से थोड़ी सी क्लोज़ हैं तो मैं इनको यहाँ पर साथ साथ एक एक करके निकाल लेती हूँ ताकि हमें इसकी stitching में कोई भी प्रॉब्लम ना आए। बिल्कुल प्रोफेशनल वे में दोस्तों मैंने आपको सिखाया है और बिल्कुल सिंपल वे है। अगर हम पेपर से करते हैं तो इसको बनाना सभी के लिए आसान नहीं होता, बहुत ही कम लोग इसको बना पाते हैं। तो इसको अगर आपको वीडियो पसंद आए दोस्तों तो प्लीज़ इसको एक बार लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। एक्स्ट्रा पिंस को रिमूव कर दीजिए। देखिए कितने अच्छे से हमारे ऊपर वाली लेयर्स बन चुकी हैं। अब जो नीचे पट्टी थी इसको हमें अटैच करना है। यहाँ पर सिलाई लगा करके इसको अटैच कर देंगे। अगर आप इसको आगे से कफ टाइप बनाना चाहते हैं तो इसके अंदर पेस्टिंग का इस्तेमाल करें। ये अटैच हो गई है। जो भी साइड से एक्स्ट्रा है इसको थोड़ा सा कट कर लेंगे। आप यहाँ चाहे तो इंटरलॉक डाल सकते हैं या फिर ऐसे भी रख सकते हैं। इसको पलट दीजिए। पलट करके इसके पास से आपको एक सिलाई और डालनी है जिससे यह अच्छे से फिक्स हो जाए। बहुत ही कम सिलाई में ये डिज़ाइन हमारा बनके तैयार होगा और बनाना इसको सरल है बहुत ही। जो भी हमारा साइड में एक्स्ट्रा है इसको कट कर लीजिए। अब हमें इसकी फिटिंग के लिए सिलाई लगानी है तो इसको इस तरह से पलट देंगे। पलट करके जो भी आपकी मोहरी है चार इंच पाँच इंच जितना भी आप रेडी करना चाहते हैं आगे से, उसके लिए मार्किंग करके और यहाँ से सिलाई लगा दीजिए। ये वाली स्लीव दोस्तों जो आगे वाले पोर्शन है मोहरी का, यहाँ पर ये थोड़ा टाइट ही बनेंगी क्योंकि नीचे से टाइट बनेंगी तभी जो ऊपर जो लेयर है ना वो अच्छे से बनेंगी। अगर लूज़ होंगी तो लेयर्स का जो पंफीनेस है वो अच्छे से आ नहीं पाएगी। तो नीचे वाले पोर्शन में इसको थोड़ा सा टाइट रखिएगा। अब इसको हम एक्स्ट्रा को कट कर देते हैं और इसको सीधा कर लेते हैं। दोस्तों स्लीव तो हमारी तैयार हो गई है। अगर आपको नॉर्मल स्लीव लगाना आता है तो इनको भी बिल्कुल सेम तरीके से लगाना है। देखिए जो ये वाला पोर्शन है आपका आगे वाला, ये आपका जस्ट वैसे ही आपका अटैच होगा कुर्ती के साथ जैसे नॉर्मल स्लीव्स में होता है। पूरे में आपको सिलाई लगा देनी है। अब आप इसको बिल्कुल सिंपल स्लीव्स की तरह मान सकते हैं और उसी तरह से अपनी कुर्ती या टॉप के साथ अटैच कर सकते हैं। दोस्तों देखिए इस तरह से ये काफ़ी अच्छी यहाँ पर फील बन करके तैयार होंगी और इसके फाइनल लेंथ हमारी बाईस इंच रेडी हुई है।
तो देख सकते हैं आप, ये वाला पोर्शन आप अटैच कर लीजिएगा, कोई दिक्कत नहीं है। फिर भी परेशानी आए तो फिर नेक्स्ट कभी video में आपको फिर से दिखा देंगे। बाकी हमारा पूरा जो स्लीव्स है वो बहुत ही अच्छे से रेडी हो चुकी है, बहुत ही परफेक्ट लगी बनने के बाद जब मैंने इसको ड्रेस के साथ अटैच किया। दोस्तों अगर आपको video पसंद आए तो प्लीज़ इसको लाइक करें, चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को subscribe कर लीजिए ताकि इस तरह की और नई वीडियोज़ आपको मिलती रहें। बाय बाय, टेक केयर, नमस्कार, मिलते हैं नेक्स्ट video में।